शातियों एक ऐसी योजना है जिसमें आपको ब्याज से पूरी तरह से मुक्ति भी मिल सकती है हर जरुरत मन को इस योजना के बारे में सब कुछ अच्छी बाते अच्छी तरह पता होनी चाहिए तभी तो हमारा गरीब भाई बेहन उसका फायता उठा पाए दोस्तो हो सकता है कि आपने कई पर बैंकों के चक्कर लगा लिया होगा कई पर कई सारे अपली केसं से भी लोन के लिए अपलाई कर लिया होगा लेकिन आपको कहीं से भी लोन नहीं मिल रहा है लेकिन आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आप कहीं और से लोन लेने की जरूरत नहीं पढ़ने वाली है बलकि डारेक्टली आप यहाँ पर गॉर्मेंट के तरफ से जो लोन मिलता है उस लोन को ले सकते हो लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि यार कहना बहुत आसान है करना बहुत मुस्किल है लेकिन मैं आपको पह करेंगे तो आपको देखनेंगे मिलेगा कि 15 साल तक के लिए लोन ले रहे हो भी पांच लाग का लोन ले रहे हो बता रहे हो को साथे तीन लाग सबसेड़ी मिल जाएगी लेकिन हर महीने के इमाई आपके यहां पर 5070 रुपे आ अगर आप कम से कम इमाई करवाना चाहोगे तो 5070 रुपे की इमाई यहां यह एक रेफरेंस बताया गया है जब इसको फाइनल पेज पर अपलाई करोगे तो उसके अकोडिंग आपको यहां पर ट्यूनर टाइम को सेलेट करने के लिए उप्सन मिल लाएगा इसके साथ साथ आप यहां पर अपने इमाई को भी सेलेट कर पाऊगे यह सब कैसे करना है मैं आपको बताऊंगा लेकिन पहले हम चलते हैं इसके बारे में देख लेते हैं कि हमें इसको अपलाई कैसे करना कहां से अपलाई करना है इस वीडियो को एंड जरूर देखिएगा चली फिर वीडियो करते हैं शुरू लोन को अपलाई करन जरूरत नहीं और यहां आने के बाद बड़ा क्लिली मैंसन किया जा रहा है कि आप यहां पर जो भी डिटेल फिलप करने वाले हो जैसे कि अगर मोवाइल नंबर हो गया यह इमेल आड़ी हो गया तो यह किसी के साथ आपके से बिल्कुल सेव रहेगा और इसके अलावा आपक हैं साथ तरह कोर्ण के लावा देखेंगे करणे के लन में ऐसे करवाया है यहां आने कि कौन कौन से लोन दियें जाते हैं जैसे वहन ने बताया tom के कए सारी केटिग्री बी यहाँ पर जैसा कि मैंने आप लोग बताया कि आपको यहाँ पर सात लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको लोन को लेने वाले वाले हो फिलाल मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर हम लोग यहां पे करना है यहाँ पर यहां पर लेनी चैकने के लिए बड़े ध्यान से और सोश समझ के देनी हैने हैं जैसे कि सबसे पहले पूछा जा रहा है कि भाइस आप आप जो यहाँ पे loan को apply करने वाले हो और loan किस purpose से लेना चाहते हो पहले आपको यह बताना जरूरी है जिसमें कि देखेंगे सबसे पहला option दिया गया है loan for head loan मतलब कि अगर आप यहाँ पे कताई बुनाई वाला कोई भी काम करते हो उसके लिए आप पहले वाले option को select कर सकते हो दूसरा देखेंगे जो manual savenger होते हैं उनके लिए भी यहाँ पे loan available है जो तीसरा loan है आप यहाँ पे देखेंगे street vendor का है कहने के मतलब हो सकता है अगर आपके अपनी radio अगरा है और आप रोड पे कहीं पर radio लगा करके अपना छोटा मोटा business करते हो आप इसको select कर सकते हो इसक बिजनेस के लिए loan लेने वाले हो यह आपका business बिलकूल नया याने का स्टार्ट करने वाले हो यह आप उल्री पहले से कर रहे हो अगर आप नया कर रहे हो तो simple सा new पर click कर रहोगे अगर आप पहले से business को चला रहे हो और इसके लिए बढ़ाने के लिए पैसा लेना चाहते हो simple सापको यहाँ पर adjusting पर click करना है फिलाल हम यहाँ पर click कर लेते हैं इसकी बाद पुछा जाता है क्या आप आठ वी class pass है अगर आप पास हैं तो simple साप yes पर click कर देंगे नहीं तो no पर click करेंगे इसके बाद पुछा रहे था क्या आप ईड़ी पी ट्रेइनिंग लिया हुआ है अगर आप उसके बाड़े में जानकारी होना चाहिए विजनस है क्या उसमें बिजनस में आपको sell क्या करना है iso margin कैसे न इसके लिए बकादय एक training दी जाती है उस training को अगर आपने पहले कर लिया है तो आप sample सा yes पे click करेंगे अगर आपने पहले नहीं कर रखा इसको sample सा no पे click कर लेंगे हाला कि ये loan मिलने के बाद भी आप चाहत इस EDP training को भी कर सकते हो लेकर अगर आप पहले करते तो उसको क्या benefit मिलेगा चलो मैं आपको वह भी दिखा देता हूं जैसा कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं अगर आपने EDP training कर रखी है तो यहां पर आपको 15 से ले करके 35% तक आपको यहां पर subsidy मिल जाती है इसके साथ अगर आपने EDP training कर रखा है तो आपको यहां पर जो अपना loan के लिए अपलाई करेंगे वहां पर आपका score चेक की आता है उसमें भी आपको काफी ज़ूट देखने को मिल जाती है EDP training करने के लिए आप देखेंगा यहां पर इनके ओपीसल एक website भी है इस website पर आनेक बाद आपको अपना registration करना होता है इसके अलावा आप यहां पर देख पाएंगे यहां पर 5 दिन की भी training होती है और 10 दिन की भी training का फिलाल के लिए हम यहां पर 9 पर किलिक कर देंगे इसके बाद पूछा रहता है कि नेचर आप बिजनेस मतलब जो आप अपना business कर रहे हो इस business में क्या रहे हो मतलब कोई service वगएरा दे रहे हो तो आप यहां पर जो भी होगा यह पर उसका ट्रेडिंग कर रहे हो कहने मतल हो सकता है कि आप material लाकर खुझ से सारी चीज़ों को बना करके बेच रहे हो तो इसके लिए आप manufacturing यहां पर select कर सकते हो फिलाल यहां पर मैंने manufacturing select कर लिया है इसके बाद देखेंगे अगर आप loan के लिए apply कर रहे हो तो आप male हो या female हो आप इसके according अपना यहां पर select कर या फिर माल लीजिए आप हो सकता हेंडी केम हो या बिकलांग होगे रहे हैं तो आप यहां पर सेंपल सा यहां पर select कर सकते हैं अगर नहीं है तो सेंपल सापको यहां पर no पर click कर लेना है इसके बाद देखेंगे यहां पर आपको कुछ state के नाम दिखाये जा रहे हैं इन state आप सहर टाइप में रहते हो तो सेंपल सापको यहां पर अर्बन पर select कर लेना है अगर आप गाओं के एरिये में रहते हो तो आपको यहां पर रूलर select कर लेना है इसके बाद यहां पर पूछा था पूछाई है की ऑप अपना काम कर रहे हो कंपनी को चला रहसे इसके लिए सेंपल पर 설विंप के लेना है में इंड जहनए देने वाला हो इसके भाद नीचे की तरह पाएंगे आप से पूछा जाता है कि possibility cost जो आप अपना काम करने वालों आपकी project कोस्ट क्या होने वाली है इहां पर आप में च्छ्सक्राइब करने वाली है यहां और लग में इंटर करने वाली है अब यहां पर पूछा जाता है क्वाईया अगर आप liking बिजनेस हो कर रहे हो तो आपके पास भी क्या कुछ पैसा है अगर है तो कितना है यहाँ पर यही चीज आप से पूछा जाता है कि आप कितना पैसा इंवेस्ट कर सकते हो आपके पास जो भी हो एक लाग हो पचास जार हो दो लाग हो जो भी हो आप यहाँ पर इंटर कर सकते ह जैसे मैंने यहाँ पर एक लाग रुपे इंटर कर लिया अब हमसे बता जाता है कि required loan amount कहने मतलब यह होगा भाई 6 लाग रुपे total लगेंगे एक लाग रुपे मैं अपने पास से दे रहा हूँ अब मुझे 5 लाग रुपे की जरूरत है जैसा कि अब हमने यहाँ पर सारा कुछ फिल अब कर लिया अब यहाँ पर हमें calculate eligibility पर click करना है यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं constitution लिखा हुआ आ रहा है और बताया जा रहा है कि आप 2 loan के लिए यहाँ पर eligible हैं maximum इसको हम 15 साल तक के लिए यहाँ पर ले सकते हैं और अगर हम यही पर बात करने वाले हैं दूसरे loan के बारे में जो कि यहाँ पर आप देख पाएंगे कि अपना पर्धा मंतरी योजना है इस वाले में देखेंगे 5 लाग रुपे का loan तो हमें दिया जा रहा है लेकिन यहा पर जो हमारे पास PMEGP वाला लोन था इसमें सिर्फ 9% रेट आफ इंटरेस्ट लग रहा था यानिकि इन दोनों लोन में से आप जिसको चाहिए उसको अपलाई कर सकते हो लेकिन यार अगर जहां पर हमें सबसीडी मिल रही जहां जाता समय के लिए loan मिल रहा है इसके इसास आपको यहां पर एडिट पर किलिक करने बाद आपने जो भी यहां पर फिलफ किया हुआ उनमें से किसी भी चीज को एडिट करके सही कर सकते हैं लेकिन हमारे केस में यहां पर सारा कुछ सही है तो सेंपल समय आपर login to apply पर किलिक कर देंगे यहां पर दोस्तों सब से पहले आपको अपना मोवाइल नंबर इंटर कर देना है इसके बाद जो भी कैप्चर दिखा जा रहा है यानि कि कुछ इनकी टरम कंडिशन दिखाई जाएगी जिसमें के सबसे पहले पर प्राइवेसी पॉल्सी आपको देखने हूं इसके लिए सेंपल्स आपको नीचे की तरफ स्क्रोल करते हुए आना है यहां आने के बाद देखेंगे अब आपका यहां पर नीचे हाइलाइट हो जाएगा नेक्स्ट वाला बटन सेंपल्स पर क्लिक कर देंगे इसके बाद इसी तरीके साब को ट्रम कंडिशन को देख लेन करने की जरूराइगा पासवर्ड बना लेना है पासवर्ड आप बनाएंगे थोड़ा सा यूनिक होना चाहिए हलाक मैं एक जाहीं जैसे यहां पर आपका स्ट्रॉंग पासवर्ड डल जाएगा सारा कुछ ग्रीन होजाएगा सेंपल से नीचे आपको प्रोसेट पर किलिक कर देना है इसके बाद देखेंगे यहाँ पर आपके लोन के बारे में सारी जानकारी आपको दिखाई जा रही है लेकिन अभी भी फाइनल अमाउंट या फाइनल टूनर टाइम करेंगे लेकिन अगर आपको कुछ भी अभी फी गलत लगता तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे फिलाल यहां पर में कंटीनू करने वाला हूं इसके बाद देखें यहाँ पर सेंपल्स हमें प्रसट क्लिक कर देना है अब यहीं से हमें इस application पूरी तरीके से complete करना है यहाँ पर अगर हमारा एक नय application है तो हम sample से यहाँ पर देखेंगे applicant for new unit sample से इस पर apply पर click कर देंगे यहाँ आने के बाद सबसे पहले आपको अपने अधार कार्ट का number इंटर कर लेना है लोन बनाया गया है गरीवों के लिए लेकिन गरीवों को मिलता है इसा बहुत मुश्किल की बात इसलिए मैं आपको बताना चाहूंदगा चाहूंगा कि अभी यहाँ पर आपना सारी कुछ वर रहे चैवखने अको यहां पर राप्लॉड करते हुए अब यहां पर बांकर मैं में आपको इस वीडियो बनाओं की वीडियो बहुत हैं नुल णस्ति हो घाय की आप अप्लाई करने जाओ तो आपको प्रॉब्लम हो तो दूसरे वाले पार्ट में आपको पूरी डिटेल में जानकारी मिल जाएगी एक्स वाइजट बिलुकुल एंड तक ही जानकारी मिल जाएगी फिलाल इस वीडियो में इतना ही कहना चाहूंगा प्लिस कमेंट करके जुरू बताईएगा चलिए फिर मिलते हैं इसके नेस पाड़न तब तक के लिए जय हिन जय भारत